नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका टेक्निकल बिट्टू फोन में आज एक और इंपोर्टेंट टोपिक के ओपर बात करेंगे सबसे पहला सवाल PD Charger क्या होता है देखी ये एक पावर डिलिवरी चार्जिंग टेकनोलोजी होती है जो USB-C port के थ्रूट डिवाइस को हाई पावर सप्लाई देने के लिए यूज होती है ये चार्जर आपके स्मार्टफोन, टैबलेट, लैप्टोप और इवन गेमिंग कंसोल तक को फास्ट चार्ज कर सकता है PD Charger मल्टिवल वोटेज को सपोर्ट करता है मतलब एक ही चार्जर है आपको 18 वोट भी दे सकता है, 30 वोट भी देगा, 33 वोट भी देगा और 65 वोट भी देगा और यहां तक कि वो 100 वोट की सप्लाई भी दे सकता है आपने अगर टेक्निकल विट्टू फोन को सब्सक्राइब कर रखा है तो आप यहां से कुछ ना कुछ ले कर जाएं दूसर नमपर पे सवाल आता है, PD Charger कैसे काम करता है तो देखिए PD Charger एक स्मार्ट प्रोटोकोल चार्जिंग पर काम करता है इसमें दो बाते होंगी, Power Negotiation और Variable Power Output Power Negotiation के बारे में बात करते हैं, जब आप Charger को किसी डिवाइस से कनेक्ट करते हैं Charger और डिवाइस के बीच एक Communication होती है Communication होने के बाद ने Charger को पता चल जाता है कि मुबाइल फोन के अंदर कितनी वोट की ज़रूत है मुबाइल फोन कहता मुझे 18 वोट चीए, Charger उसको 18 ही देगा 18 से जादा नहीं देगा, 18 से कम नहीं देगा, उसको वो प्रोपर चार्ज कर देगा और इसी तरीके से अगर आपके पास 33 वोट का मुबाइल फोन है भाइसे वहाँ अगर 100 वोट की ज़रूत पड़ रही है, तो वो उसको 100 वोट देगा कहने का मतलब PD Charger से नुकसान होने का खतरा नहीं रहता दूसरा आपको बताता हूँ, Variable Power Output PD Charger डिवाइस को उतनी ही पावर देगा, जितनी की डिवाइस को ज़रूत होती है अगर फोन को 18 वोट चीए तो 18 और लैप्टोप को 65 चीए तो 65 देगा अब इस टेक्निलोजी के हैने फाइदे सुन लेते हैं, ये मुबाइल फोन को ओवर हीटिंग और ओवर चार्जिंग से बचाता है जो इसे ओवर चार्जरों से सेफ बनाता है अब तीसरा सवाल जाया तर मुझे से पुछा जाता है कि PD चार्जर और नॉर्मल चार्जर में क्या अंतर है इन दोनों में आपको तीन बाते बताता हूं ध्यान से सुनना नॉर्मल चार्जर जो होता वो फिक्स वोल्टेज देगा अगर वो 10 वोट का है तो 10 वोट ही देगा और वो 18 वोट का है तो 18 वोट देगा जबकि PD चार्जर आपको multiple वोटेज दे सकता है अब यहां पर ध्यान देने वाली बात एक ही है कि PD चार्जर है ना टाइप C वाले पोर्ट में काम करता है यह ध्यान लगाना टाइप C में जो ट्रैक दी होते हैं PD चार्जिंग के वो अलग से होते हैं वोल्टेज कंट्रोल के ट्रैक ठीक है और मुबाइल फोन में जैसे टाइप B वाला करेक्टर लगा हुए टाइप चार्ज़ सकते हों टाइप चार्ज कर सकते हो टाइप C पोर्ट वाले ठीक है आप सारी बात है समझ चुक है PD चार्जर के बारे बाब कोई क्वेस्चन नहीं रहेगा पीडी चार्जर को इसलिए चैनल को आप जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए मैं एक पॉइंट और आपको बतायता हूँ क्या पीडी चार्जर हर डिवाइस को चार्ज कर सकता है जी हाँ बिल्कुल कर सकता है लेकिन ध्यान रखना जरूरी यह है कि आपका डिवाइस भी यू मुबाईल फोन में फॉल्टेज अच्छी मिल जाएगी जल्दी चार्ज़ हो जागा आपका मुबाईल स्पीड पर होगा अगर मुबाईल फोन में एकपल प्रोटोकल दें रखाए तो वो नॉर्मल स्पीड से ही । यहां पर इसको समझने के लिए आसान तरिके से यह बत आपके मुबाइल फोन की बैटरी वह भी फून ने लग जाएगी समझ गये होंगे आप इसके बारे में तो यहां पर आप इतनी बात समझी गए होंगे कि फास्ट चार्जर का यूज नॉर्मल मुबाइल फोन में नहीं करना था पता नहीं बिना जानकारी के ऐसी बाते बोल में कि बाइब कोई सभी चार्जर कर लो किसी फॉन के लिए को दिक्कत में इसमार्ट फोन होते हैं उसका नाम ही स्मार्ट फोन इसमार्ट फोन तो इसको पार्ट लगे हो जितनी उनको अथोड़ी सी ओर लगती हमको क्योंकि आसे लोगों कुछ वीडियों हमारे सामने भी फिर हमें थोड़ा अजीब सा लगता कि यार पॉब्लिक को एक गलत वे में ले जाया जा रहा है क्यों नहीं इसको क्रेक्ट किया जाए जानकारी आपको अच्छी लगी हो पीडी चार्जर के बारे में अगर आप समझ गए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ल जाए बार